असलाम अलेकूम आज मैं आपके साथ केरी की चटनी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत कुईक और इजी रेसिपी है ये सिर्फ दो मिनट में बनके रेडी हो जाती है और ये बहुत चटपटी और लाजवाब सी केरी की चटनी है आप लोगी से जरूर ट्राय करना और मुझे इसका फीटबेक जरूर देना कि आपकी केरी की चटनी कैसी बनी तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं ये बड़ी साइस की मैंने केरी ली थी इसको छिलका उतार के इस तरह से पीसेस कर लिये थे ये मैंने आदी गड़ी प्याज ली हूँ और चार-पांच क्डा चमच नमक केरी को मैंने जो प्याज करके रखते वह कंगसिजयर में डाल दिया की और इसके साथ में कंद्भा दाल दोंगी जो मैंने आदंगड़ी काट के रखते ते कंद्ध हमारी केष्ट्च कटे पन को ब्याइंस करेंग आ औरगो एसको कि एसका साथ में प्लच और जीरे को मैंने इस तरह से मोटा मोटा कूटके ले ली इसमें दो बड़े चमच मैंने तेल डाल दी इस चटनी में थोड़ा तेल जादा लगता है आप भी जादा ही डाल लिए अब तेल गरम हो गया लसन भी पकने लागा है तो हम इसमें कड़ी पत्ता राई और अकी लाल मिर्ची के दो तीन तुकड़े करके इसमें आट कर देंगे इस लसन का कलर हमें चेंज नहीं करना है बस इसे अब हमें डाल देना है कैरी और जो हमें प्यास पीस के रखी थी उस पेस्ट को हमें डाल देना है इसके अंदर आपसे 2-3 सेकंड के लिए इस तरह चलाते वे हमें भून लेना है ताकि हमारे जो प्याज है उसका कच्चापन खतम हो जाए इस तरह से हमने 2-3 सेकंड के लिए इसे पाका लिया है अब गैस की फ्लेम को कर देंगे आफ और इसे थंडा होने देंगे थंडा होने के बाद इसके साइट से तेल निकलते लगता है और आप इसे 15-20 दिन के लिए फ्रीज में रखे आराम से खा सकते हैं यह खराब नहीं होती है हमारी केरी की चटनी बनके रेडी है देखे कितनी जल्दी बन गए और कितनी चटपटी दिख रही है दिखने में ही अब हम इसे सर्व करेंगे मैंने इस तरह से सर्व किया था यह बहुत टेस्टी बनके रेडी भी थी और बहुत चटपटी थी आप लोग ज़रूँ ट्राय करना आप इसे दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, खिचडी के साथ और बहुत सारी स्नैक्स के साथ भी ट्राय कर सकते हैं यह बहुत अच्छी लगती है, हर चीज के साथ यह पॉफेक्ट जाती है अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है अगली रेसिपी के साथ, नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफीज